हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप सबका। तो आज हम पढ़ेंगे हमारे lucent के MCQ's का सेकंड चैप्टर, जो कि है वैदिक संस्कृति। आज के इस चैप्टर में हम वेदों से रिलेटेड सारे के सारे question पढ़ेंगे जो भी exam में आपके बार बार पूछे जाते हैं। कल हमने पढ़ा था सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर कल की वीडियो को आप देख सकते हो। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वैदिक संस्कृति, जिसका टाइम पीरियड था आपका 1500 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व। ठीक है, तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल या समय किसे माना गया है? तो इसका टाइम पीरियड पूछ रखा है। इसका टाइम पीरियड है आपका 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व। ठीक है, वैदिक संस्कृति में हम उत्तर वैदिक काल और पूर्व वैदिक काल दोनों को पढ़ेंगे। तो इसमें पूछ रखा आपका सबसे पहले पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का टाइम पीरियड, वो, वो आपका 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व। और अगला क्वेश्चन है आपका उत्तर वैदिक संस्कृति का टाइम पीरियड पूछ रखा है। ठीक है, उत्तर वैदिक संस्कृति का टाइम पीरियड, तो वो आपका 1000 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व। तो ये आपका दोनों टाइम पीरियड हो गए, पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? श्रेष्ठ या कुलीन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक aaryo के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो वे संस्कृत बोलने वाले थे, ये आपकी बात बिल्कुल सही है। वे घुड़सवारी किया करते थे, ये भी बात आपकी सही है। वे कई झुंडों में भारत पहुंचे, ये भी बात आपकी सही है aaryo के बारे में। ठीक है, लेकिन वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, ये बात आपकी सही नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो तंबाकू का ज्ञान इनको नहीं था, जो गेहूं चावल इन सब का उनको ज्ञान था। ठीक है, तो, तो वो तंबाकू के बारे में नहीं जानते थे। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? तो इसका राइट आंसर होगा आपका श्रमण। ठीक है, श्रमण। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है शुल्ब सूत्र। अगला क्वेश्चन है आपका, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो ऋग्वेद में। ठीक है, ऋग्वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? तो ग्रंथों का सही क्रम बताना है इसमें, तो इसका राइट आंसर होगा आपका वेद, ब्राह्मण, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। ठीक है, वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद इसका राइट आंसर होगा। वेदों की संख्या पूछ रखी है, तो वेदों की संख्या कितनी है आपकी? चार। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ये चार आपके वेद हैं। ठीक है, इनमें से कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं? तो त्रयी या वेद त्रयी कौन से कहलाते हैं वेद आपके? तो अथर्ववेद को छोड़कर जो तीन बच गए आपके वो त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं। तो तीन कौन से कौन से हैं आपके? ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। ठीक है, इन तीनों ऑप्शनों में आपको अथर्ववेद दिखाई दे रहा है, तो इस कारण से आपके आंसर गलत हो जाएंगे। तो ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के राज चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है आपका? मुंडक उपनिषद से। ठीक है, मुंडक उपनिषद से। अगला क्वेश्चन है आपका, ऋग्वैदिक aaryo का मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन। ठीक है, क्या था? पशुपालन। भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है सामवेद को। प्रथम विधि निर्माता कौन है? मनु। कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है श्रीमद् भागवत गीता। ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? गोधन। ऋग्वेद के किस मंडल को में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो दसवें मंडल में। ठीक है, दसवें मंडल में। अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, पुराणों की संख्या पूछ रखी है, तो पुराणों की संख्या कितनी है? अठारह और वेदों की संख्या चार। वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? तो प्रकृति का। किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का उपयोग हुआ है? तो इंद्र देवता के लिए। सोलह सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? ज्यामिति। अस्तो मा सद्गम्य तमसो मा ज्योतिर्गम्य मृत्योर्मा अमृतम गम्य कहाँ से लिया गया है आपका? उपनिषद से। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे थे पंजाब में। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये दो सूची दे रखे हैं, एक तरफ आपके वेद दे रखे हैं और एक तरफ उसके यज्ञकर्ता, या आप बोल सकते हो कि ऋग्वेद को पढ़ने वाले कौन कहलाते थे, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो आपका है ऋग्वेद को पढ़ने वाले या यज्ञकर्ता कौन है आपके? होता या होतृ। ठीक है, होत्र। यजुर्वेद के क्या, यजुर्वेद के क्या कहलाते थे? अधर्वयु। सामवेद के उद्गाता या उद्गात्र। अथर्ववेद के ब्रह्मा। ठीक है, ब्रह्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? तो अपौरुषेय क्यों कहा गया है? क्योंकि इनकी रचना देवताओं द्वारा की गई है। ठीक है, इसलिए इनको अपौरुषेय कहा गया है। किसकी? वेदों की रचना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं? तो उलुक कणद। नेक्स्ट आपका, मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं जैमिनी। वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं बादरायण। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? दसवां मंडल। वेरी इंपॉर्टेंट। तो कौन सा मंडल ऋग्वेद का सोम को समर्पित है? दसवां मंडल। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध, दस राज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो कौन सी नदी के तट पर लड़ा गया था? ये आपका, ये लड़ा गया था आपका पुरुषणी नदी के किनारे। ठीक है, उस टाइम पे पुरुषणी नदी थी, आज के टाइम पे उसको किस नाम से जाना जाता है? रावी नदी के नाम से। आगे हम इसको पढ़ेंगे। ठीक है, तो रावी नदी हो जाएगा अगर आपको पुरुषणी दिखाई नहीं दे ऑप्शन में तो। धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो एक बटा छह है। आठ सौ ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? ब्राह्मण युग से जुड़ा है। किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई? धर्मशास्त्र के काल में। एशिया माइनर स्थित बोगाजकोई का महत्व इसलिए है कि वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें चार वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य का उल्लेख मिलता है। गायत्री मंत्र देवी सवित्र को संबोधित किस पुस्तक में मिलता है? ऋग्वेद में। न्याय दर्शन को प्रचारित किया था गौतम ने। प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे स्वर्ण आभूषण। योग दर्शन के प्रतिपादक हैं पतंजलि, वेरी इंपॉर्टेंट। उपनिषद पुस्तकें हैं दर्शन पर। अगला क्वेश्चन आपका, ये आपकी सूची दे रखी है और एक और दो दो सूचियां दे रखी है, इसमें बताना है कि किसका संबंध किससे है, ठीक है। तो ऋग्वेद का संबंध किससे है? स्त्रोत एवं प्रार्थनाएं, ठीक है, स्त्रोत एवं प्रार्थनाएं। यजुर्वेद का संबंध किससे है आपका? इसका राइट आंसर होगा आपका स्त्रोत एवं कर्मकांड, ठीक है, यज्ञ वगैरह से। आगे आता है आपका सामवेद। सामवेद का किससे संबंध है? संगीत में स्त्रोत से। संगीत से संबंध किसका है? सामवेद से। स से संगीत, स से सामवेद। अथर्ववेद का जादू टोनों से, तंत्र मंत्र से, ठीक है। तो ये आपका बार बार अलग अलग भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि यज्ञ का संबंध कौन से वेद से है? तो यजुर्वेद से। संगीत का संबंध सामवेद से, जादू टोनों का संबंध अथर्ववेद से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है सिंधु नदी। उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे के के के। अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? कठोपनिषद में। वैदिक नदी कुभा काबुल का स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? अफगानिस्तान में। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है सांख्य दर्शन। भारत के किस स्थल की खुदाई से लोह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? तो अतरंजी खेड़ा से, ठीक है, अतरंजी खेड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो सामवेद का संकलन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन प्रस्थानत्रयी में शामिल नहीं है? तो भागवत। कर्म का सिद्धांत संबंधित है मीमांसा से। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करना है, अथर्ववेद, अथर्ववेद का संबंध किससे है? औषधियों से संबंधित है, ठीक है, औषधियों से संबंधित है। ऋग्वेद, ऋग्वेद आपका है ईश्वर महिमा से। यजुर्वेद, यजुर्वेद है आपका बलिदान विधि से, और सामवेद संगीत से, ठीक है। सामवेद वेरी इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में भी पूछा जाता है। चरक संहिता वेरी इंपॉर्टेंट, चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? चिकित्सा से, ठीक है, चिकित्सा से। अगला क्वेश्चन है, यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है यजुर्वेद से। वैदिक युगीन सभा मंत्रिपरिषद थी। तो सभा क्या थी? मंत्रिपरिषद थी। वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी गणतंत्र। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। निम्नलिखित में से कौन भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा है? सांख्य। सांख्य योग, न्याय, वैश्विक, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांत, इन छह भिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति हुई है वैदिक युग में। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, सीपीओ में आपका ये पूछा गया था 2003 में वैदिक युग में, इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में वह दस्तकारी कौन सी है जो आर्यों द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा आपका लुहार। ठीक है, लुहारगिरी। अगला क्वेश्चन आपका फिर से सुमेलित करना है। एक तरफ आपके उपवेद दे रखे हैं और उन वो उपवेद कौन से वेद से संबंध रखता है ये आपको बताना है। तो आयुर्वेद किससे संबंध रखता है? ऋग्वेद से। ठीक है, आयुर्वेद ऋग्वेद से। अगला आपका धनुर्वेद, धनुर्वेद किससे संबंध रखता है? यजुर्वेद से। नेक्स्ट आपका गंधर्ववेद, गंधर्ववेद किससे संबंध रखता है? सामवेद से। शिल्पवेद और अर्थशास्त्र अथर्ववेद से। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा अथर्ववेद। चलिए नेक्स्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंश मंडल गोत्र मंडल कहा जाता है? तो कौन से मंडलों को वंश मंडल, छह मंडलों को वंश मंडल और गोत्र मंडल कहा जाता है? तो दूसरे मंडल से लेकर सातवें मंडल तक को वंश मंडल या गोत्र मंडल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? तो जादू टोना किस वेद में बताया था मैंने अभी? अथर्ववेद में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य शब्द इंगित करता है तो श्रेष्ठ वंश को। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? दस। आर्य भारत में संभवतः आए मध्य एशिया से। कौन सा वेद अंशतः गद्य रूप से में भी प्रचलित है? यजुर्वेद, वेरी इंपॉर्टेंट। तो कौन सा वेद गद्य रूप में रचित है? यजुर्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां थी का उल्लेख किस वेद में मिलता है? अथर्ववेद में। ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? विदथ। ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन कौन है? शतपथ ब्राह्मण। गोत्र व्यवस्था प्रचलन में कब आई? उत्तर वैदिक काल में। अनुलोम विवाह का अर्थ क्या है? तो ये आपके यहाँ पे दो क्वेश्चन लगातार ही दे रखे हैं, अनुलोम विवाह और प्रतिलोम विवाह। तो ठीक है, इनके बारे में जानते हैं कि अनुलोम विवाह क्या होता है। जब कोई उच्च वर्ण पुरुष का निम्न वर्ण पुरुष नारी के साथ विवाह होता था तो वो क्या कहलाता था आपका? अनुलोम विवाह। क्या बोला मैंने? उच्च वर्ण यानी कि उच्च जाति के पुरुष का निम्न जाति की स्त्री के साथ विवाह, अनुलोम। इसका ऑपोजिट हो जाएगा प्रतिलोम। जब किसी उच्च वर्ण की यानी कि उच्च जाति की नारी किसी निम्न वर्ण के पुरुष के साथ, निम्न जाति के पुरुष के साथ विवाह करती थी तो वो क्या कहलाता था आपका? प्रतिलोम कहलाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वैदिक युग में यव कहा जाता था, वेरी इंपॉर्टेंट। तो यव किसे कहा जाता था? जौ को। ठीक है, जौ को यव कहा जाता था। और वीर ही शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता था आपका? चावल के लिए। ठीक है, वीर किसके लिए प्रयुक्त होता था? चावल के लिए।
अथर्व का अर्थ है पवित्र जादू। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सुमेलित करना है तो शिक्षा, शिक्षा का संबंध किससे है? ध्वनि शास्त्र से। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कल्पसूत्र कर्मकांड से। नेक्स्ट है निरुक्त, निरुक्त शब्द व्युत्पत्ति शास्त्र भाषा शास्त्र से, छंद, छंद शास्त्र से। ठीक है, छंद शास्त्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन करते हैं, प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है? वेरी इंपॉर्टेंट, अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है? पाणिनि। ठीक है, पाणिनि। निम्न में से कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? मनुस्मृति। आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? रामायण को। प्राचीनतम पुराण है मत्स्य पुराण। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? सरस्वती नदी को। वैदिक समाज की आधारभूत इकाई थी कुल या कुटुंब। ठीक है, आधारभूत इकाई क्या थी वैदिक समाज में? कुल या कुटुंब। ऋग्वैदिक काल में के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति में ढाई सौ सूक्तों की रचना की गई थी, तो इंद्र देवता। ठीक है, इंद्र देवता जिसकी ढाई सौ सूक्तों की रचना की गई थी स्तुति में। अगला क्वेश्चन है, किस वेद में सभा को नरिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुल्लंघनीय कहा गया है? तो अथर्ववेद। ठीक है, अथर्ववेद। किस रचना में नारी को सुरा और पांसा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? मैत्रायणी संहिता। ठीक है, मैत्रायणी संहिता। उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? प्रजापति। ये आपका फिर से सुमेलित करना आ गया। ये यज्ञों के बारे में बता रखा है कि कौन सा यज्ञ किससे संबंध रखता था। तो आपका राजसूय यज्ञ, तो राजसूय यज्ञ क्या था? राजा के सिंहासन, सिंहासन से संबंधित था। ठीक है, जो राजा के सिंहासन से संबंधित था वो कौन सा था? राजसूय यज्ञ। अश्वमेघ यज्ञ, ठीक है, अश्वमेघ यज्ञ के बारे में आपने सुना भी होगा कि प्राचीन समय में लोग एक घोड़े को छोड़ देते थे, वो जहां तक भी किसी के बस में नहीं आता था वहां तक उस राजा का अधिकार होता था। ठीक है, तो राजनैतिक शक्ति बढ़ाने हेतु किया जाने वाला यज्ञ हो गया। उसके बाद आ गया आपका वाजपेयी यज्ञ। वाजपेयी यज्ञ क्या था आपका? वाजपेयी यज्ञ था आपका शौर्य प्रदर्शन व प्रजा के मनोरंजनार्थ किया जाने वाला यज्ञ। और अग्निष्टोम यज्ञ क्या था? देवताओं को प्रसन्न करने हेतु अग्नि को पशु बलि दिया जाने वाला एवं सोमरस का पान किया जाने वाला यज्ञ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये भी आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक साइड आपको ऋग्वेद में उल्लेखित नदियों के नाम दे रखे हैं और जो आधुनिक समय में उनको किस नाम से जाना जाता है ये दे रखे हैं, बताना आपको। ठीक है, तो पुरुषणी नदी को किस नाम से जाना जाता है आजकल? रावी नदी के नाम से। मैंने अभी बताया था जो दस राजाओं का युद्ध या, युद्ध या दस राज युद्ध कहाँ पर हुआ था आपका? रावी नदी के किनारे या पुरुषणी नदी के किनारे बोल सकते हो आप। उसके बाद आता आपका सतुद्री। सतुद्री को किस नाम से जाना जाता है? सतलुज नदी के। अस्किनी, अस्किनी को चिनाब नदी के, विपाशा को व्यास नदी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? सोलह। तो संस्कार कितने आपके? सोलह। अंतिम संस्कार कौन सा आपका? लास्ट सोलहवां संस्कार है। सुमेलित करना है तो ये कुछ विवाह के बारे में बताया गया है। तो ब्रह्म विवाह कौन सा था आपका? समान वर्ण या जाति का विवाह। समान वर्ण या जाति में जो विवाह होता था वो आपका क्या कहलाता था? ब्रह्म विवाह कहलाता था। तो देव विवाह क्या था? देव विवाह था आपका पुरोहित का परिश्रमिक में मिले कन्या के साथ विवाह, ठीक है। आर्ष विवाह, आर्ष विवाह क्या था आपका? कन्या मूल्य के रूप में एक जोड़ी गाय व बैल चुका कर किया गया विवाह, ठीक है। अगला आपका प्रजापत्य विवाह, बिना दहेज का विवाह हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका गंधर्व विवाह। गंधर्व विवाह किसे कहते थे? ये था आपका प्रेम विवाह, जिसको आजकल हम लव मैरिज बोलते हैं, वो क्या कहलाता था आपका वेदों के समय में? गंधर्व विवाह कहलाता था, ठीक है। आसुर विवाह, कन्या को खरीद कर किया गया विवाह क्या कहलाता था? आसुर विवाह। राक्षस विवाह, पराजित राजा की कन्या या अपहरण की गई कन्या के साथ विवाह क्या कहलाता था? राक्षस विवाह। पैशाच विवाह, सोई हुई अवस्था में कन्या को गुमराह कर या मानसिक रूप से अस्वस्थ कन्या को गुमराह कर उसके साथ किया गया विवाह क्या कहलाता था आपका? पैशाच विवाह। तीन ऋण में शामिल नहीं है, तो क्या शामिल नहीं है? मातृ ऋण। ऋग्वैदिक काल से संबंधित मृदभांड संस्कृति है गेरुवर्णी मृदभांड संस्कृति। उत्तर वैदिक काल से संबंधित मृदभांड संस्कृति है चित्रित धूसर मृदभांड संस्कृति। हरियाणा प्रांत में चित्रित धूसर मृदभांड स्थल किस स्थान पर हाल में किए गए उत्खननों से प्रकाश में आया है? भगवानपुर, ठीक है, भगवानपुर। प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाह सूक्त किसमें पाया जाता है? तो किसमें पाया जाता है? ऋग्वेद में। ऋग्वेद में अगण्य वध योग्य नहीं शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया था? गाय के लिए। नेक्स्ट है आपका संग्रहित्र। संग्रहित्र क्या है आपका? कोषाध्यक्ष। भागदूध, भागदूध क्या है? कर संग्रहकर्ता। अक्षता या छत्री पास्य के खेल में राजा का सहायक। अक्षवाप प्रतिहारी राजप्रसाद का रक्षक, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ऋत प्राकृतिक संतुलन स्थापित करने के कारण किस वैदिक देवता को तृष्य गोप ऋतृष्य गोप कहा गया है? तो ये है आपका वरुण, ठीक है, वरुण देवता को। अगला आपका कौन मूलतः जल का समुद्र का देवता कहलाता था? तो ये है आपका वरुण देवता, ठीक है, वरुण को जल या समुद्र का देवता भी कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका तीन कर्मों पगों में तीनों लोक को माप लेने के कारण किसे उपक्रम कहा गया है? तो विष्णु को। अगला सुमेलित करना है पूषण। पूषण क्या है आपका? विवाह का देवता। रुद्र पशुओं का देवता। ध्यो जगत के पिता। अदिति देवों की महान माता। मनुस्मृति मुख्यतः संबंधित है समाज व्यवस्था से। गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? वेरी इंपॉर्टेंट। गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? विश्वामित्र ने, ठीक है। अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? ईरान से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी एक ऋग्वैदिक आर्यों की लाक्षणिक विशेषता नहीं है? वे लोहे के उपयोग से परिचित थे। नेक्स्ट आपका, ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? कुभा, करमू। ठीक है, धर्म तथा रीत भारत की प्राचीन वैदिक संस्कृति के एक केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो दो कथन दे रखे हैं, मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि दोनों के दोनों सही हैं और मैं उनको पढ़ता हूं एक बार कि कौन से कौन से आपके कथन दे रखे हैं। धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना था। रीत मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि और उनमें अंतर्निहित सारे तत्वों के क्रियाकलापों को संचालित करता था। ठीक है, दोनों के दोनों आपको आपके सही हैं। आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया था? तो किसने लिया था? बीजी तिलक ने। ये आपकी फिर से वैदिक नदियां दे रखे हैं और आधुनिक नाम पूछ रखे हैं। ठीक है, तो इसमें पहली है आपका कुभा। कुभा क्या है आपका? काबुल। ठीक है, काबुल। पुरुषणी, पुरुषणी तीन बारी हम पढ़ चुके हैं इसको, अभी तीसरी बारी आपका आया है। तो पुरुषणी क्या है आपका? रावी नदी। सदानीरा, सदानीरा क्या है आपका? गंडक। ठीक है, गंडक। शतुद्री, शतुद्री क्या है आपका? सतलुज नदी। ठीक है, क्या है आपका? सतलुज नदी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं? एक हजार अट्ठाईस। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखतः था प्रकृति पूजा और यज्ञ। पतंजलि कौन था? पाणिनि के संस्कृत व्याकरण का अष्टाध्यायी का एक टीकाकार। और सबसे लास्ट क्वेश्चन क्या है आज का हमारा? शतपथ ब्राह्मण से संबंधित राजा विधेय माधव से संबंधित ऋषि थे ऋषि गौतम रहूगण। ठीक है, ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। तो आज हमने वैदिक संस्कृति के बारे में जो भी क्वेश्चन अब तक पूछे गए हैं वो सारे के सारे यहाँ पर हमने अच्छे से पढ़े। ठीक है, आप इस वीडियो को दो से तीन बार देखोगे तो आपके सारे के सारे क्वेश्चन कंठस्थ हो जाएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं चलिए नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए अपने घर में रहिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।